रिखा बर्खो और माला तीनो बेहने दूसरे गाउं मेले में घूमने गई रास्ते में तीनो को प्यास लगी तो एक बड़े खेत के पास रुख गई वो सामने कोई कुटिया दिखाई दे रही है मुझे लगता है वहाँ कोई कुवा या तालाब जरूर होगा चलो चल कर देखते हैं तीनो बेहने उस खेत में जाती है वहाँ पर एक कुवा था तीनो जैसे ही पानी पीने लगती है अचानक उन्हें किसी के कराहने की आवाज आती है मुझे थोड़ा पानी पिला दो मैं कुवें से पानी नहीं खीच सकती क्योंकि मैं गर्वती हो मेरे पती भोजन की तलाश में गए है उन्हें आने में बहुत देर हो गए नहीं तो वो मेरे लिए कुवें से पानी खीच कर भड़ देते अरे जब शरीर संभाला ही नहीं जाता तो गर्वती क्यों होती हो, देखो तो कितना बड़ा पेट लटकाए बैठी हो वाई तो, जब खुद से कोई काम नहीं किया जाता तो गर्वती होने की जरुरत क्या है रेका दीदी, बरका दीदी, मुझे तो हसी आ रही है, इतना मोटा पेट लेकर बला कौन रह सकता है मैं तो कभी भी गर्वती ना हूँ, मुझे तो ऐसा मोटा पेट और शरीर लेकर रहा ही नहीं जाएगा चलो न दीदी, सौरत पर क्या ध्यान देना, हम कुए से पानी पीते हैं ना हाँ हाँ हाँ, चलो चलते हैं, हम क्या इसके नौ करें, जो पहले इसके लिए पानी लाएंगे, हम खुद पानी पिएंगे हमें बहुत प्यास लगी है औरत दर्द से करा रही थी उसे प्यास भी लगी थी पर तीनों बेहनों ने उस औरत पर कोई तरस नहीं खाया तब ही उस औरत का पती जो की एक रिशी था और वो आ जाता है हबरदार जो कुएं से पानी भी पिया तुमने मेरी पत्नी का मसा कोड़ाया है विपदा के समय उसकी मदद नहीं की एक गर्भवती स्त्री को दर्द से कराते हुए देखकर भी तुम्हें सरासी दया नहीं आई मैं तुम तीनों को श्राब देता हूँ कि तुम तीनों अभी के अभी गर्भवती हो जाओगी तभी तुम्हें पता चलेगा कि एक गर्भवती स्त्री की तकलीफ क्या होती है वो रिशी क्रोध में आकर तीनों बेहनों को श्राब दे देता है तीनों रोती हुई घर आ जाती है और सारी बात अपने भाई महेंद्र को बताती है महेंद्र उन रिशी और उनकी पतनी को ढूंटा है पर वहाँ खेत में अब उनकी कुटिया नहीं थी ना जाने वे दोनों कहां चले गए थे महेंद्र अपनी बेहनों के साथ घर लोटाता है महेंद्र की तीनों बेहने गर्भवती हो चुकी थी उनको गर्भवस्ता में देखकर सारे गाउंवाले उन पर थूथू कर रहे थे महेंद्र की तीनों बेहनों का रोरो कर बुरा हाल था ए भगवान अब मैं क्या करूँ इन तीनों की तो सगाई भी हो चुकी है अगर इनके ससुराल वालों को ये बात पता चली तो मैं उनसे क्या कहूंगा कि मेरी तीनों बेहने बिन ब्याही गर्भवती कैसे बनी कौन मिश्वास करेगा बाया बाया अब हम क्या करेंगे हमें तो बहुत डर लग रहा है हमारी वज़े से आपकी कितनी बद्दा भी हो रही है इससे तो हम तीनों इस दुन्या में ना ही रही तो अच्छा है रेखा कैसी बाते कर रही हो तुम तीनों तुम तीनों बेहने मेरे लिए क्या हो ये बताने के जरूवत नहीं कोई ना कोई रास्ता जरूर निकल आएगा चलो हम भगवान शिव के मंदिर चलते हैं और उनसे प्रार्थना करेंगे कि वो उन रिशी और उनकी पत्नी को ढोड़ने में हमारी मदद करें महें जो तीनों बेहनों के साथ शिव जी के मंदिर जाता है और प्रार्थना करता है तभी तीनों की नजर वहां रिशी और उनकी पत्नी पर जाती है जो मंदिर में ही बैठे थे भाईया भाईया वो देखू वो रिशी और उनकी पत्नी वहां बैठे है भागवान शिब ने हमारी सुन ले भाईया हमें रिशी और उनकी पत्नी मिल गए चलो रिखा दीदी बर्खा दीदी अब उनसे माफी मागेंगे जैए शिवशंकर आपने हमें रिशी और उनकी पत्नी से मिलवा दिया आपकी सदा ही जैए हो चलो तीनों चल्दी चलो और उनसे माफी मागो महीं जो तीनों बेहनों के साथ उन रिशी के पास जाता है और सिर जुका कर शमा मांता है ए रिशी महराज मेरी तीनों बेहनों से भूल हो गई इन्होंने नादानी मैसा किया इन्हें एक्षमा कर दीजिये रिशी महराज अच्छा तो तो इन तीनों की तरफदारी करने के लिए आया है जा मैं नहीं माफ करूँगा नहीं नहीं ऐसा मत कहिए आप भगवान शिव के मंदिर में पैठे हैं और आप तो जानते ही हैं शिव जी कितने दयालू है वो अपने सभी भगतों को ख्षमा कर देते हैं तो आप भी तो शिव भगत हैं आप भी मेरी बहनों को ख्षमा कर दीजी अच्छा चल ठीक है मैं तेरी तीरो बहनों को ख्षमा कर दूँगा पर तुझे मेरी एक शर्थ माननी होगी कहिए, मुझे आपकी हर शर्थ मन्जूर है ठीक है, मैं अपना श्राप वापस ले लूँगा पर तुम्हें अपनी बहनों के लिए बलिदान देना होगा तुम आजीवन विवाह नहीं करोगे, अविवाहित रहोगे बोलो, क्या तुम करने को तयार हो हाँ, मुझे ये शर्थ मन्जूर है नहीं, पर हमें नहीं अगर हमारा भाई आजीवन अविवाहित रहेगा तो हम तीनों बहने भी कभी शादी नहीं करेंगे हम तीनों बहने अपनी जान दे देंगे रिशी महराज, अगर आप ये शर्थ रखेंगे महेंद्र की तीनों बेहने वादा करती हैं कि वो ऐसा कभी नहीं करेंगे, तीनों फिर से पहली वाली अवस्था में आ जाती हैं और महेंद्र अपनी बेहनों को लेकर खुशी-खुशी घर लोटाता है सदियों पहले की बात है, उदेपुर शेहर में एक खुबसूरत महल था जहांके राजा और रानी बड़े ही दयालू और निर्भल स्वभाव के थे राणी ने साथ पुत्रों को जन्म दिया था, लेकिन उनकी बहुत इच्छा थी कि एक कन्या उनके घर में जन्म ले लेकिन उनकी ये इच्छा पूरी नहीं हुई, राजा हमेशा से ही एक पूत्री की चाह में था एक रोज राद को जब राजा और रानी खाना खाकर अपने महल के किनारे बनी नदी के पास टेहल रहे थे, तो उन्हें उस नदी में एक टोकरी आती दिखाई थी, जिसमें एक नवजात करन्या थी, उस नवजात करन्या को राजा रानी अपने साथ महल ले आए, और राजा आज से ये कन्या हमारी पुत्री है, हम इसे अपनी बेटी की तरह पालेंगे। ये तुम कैसी बात आख रहे हो पुरोहित, एक छोटी सी कन्या के बारे में तुम ऐसे कैसे कह सकते हो, सिपाहियों इस पुरोहित को महल से बाहर निकाल दो। महराज, दस दिन पहले ही उस पुरोहित की मृत्ती हो गई, लेकिन सुना है उसका भाई, घंशाम, दूसरे राज्य के महल में पुरोहित है, आपकी आज्या हो, तो मैं उसे बुला लाओं, उन्हें शिक्र ही यहां लेकर हाजिर हो। घंशाम पुरोहित सेनपती के साथ उस महल में पहुँचा, मेरे भाई की भविश्यवानी बिल्कुल सही है, अब हमें इस बात का यकीन हो गया है, लेकिन इसका उपाय क्या है? अगर आपकी इस कन्या को आग के घेरे में बढ़ा किया जाए, तो आपके बेटों को इसका कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन इस बात का खास ध्यान रहे, कि वो आग बुझने नहीं चाहिए। कि हम अपनी बहन को उस आग के घेरे से छुटकारा दें और उसका विवहा करके उसे खुशहाल सिंदगी जीने दें। बिल्कुल सही कहा भाई आपने, चलो, चलो, अभी अपनी बहन के पास चलते हैं और उसे ये खुश खबरी देते हैं। सभी भाई अपनी बहन के पास पहुचें। बहन, अब वक्त आ गया है कि तुम इस चार दिवारी से आजाद हो जाओ। तभी उनकी बहन अंजिना उनसे बोली। हाँ भाईया, मैं भी दुनिया देखना चाहती हूँ, आखिर कब तक मैं इस आग के घेरे में चलती रहूंगी। अंजिना को बाहर निकाला गया, उसने पहली बार नदिया, पहार, पेर, पौधे, फूल, तित्निया देखी, वो बहुत खुश थी, तभी उसकी नजर बगुले पर पड़ी। अरे वा, ये तो बहुत ही खुबसूरत पक्षी है, भाईया इस पक्षी का नाम क्या है। सभी भाई उसकी बात मान लेते हैं, दो भाई राजे संभालने के लिए महल में ही रुखे, जबकि बाकी के चार बगुलों के राजकुमार को ढूणने जंगल की ओर निकल गए, लेकिन कई दिनों तक भटकने के बात भी उन्हें राजकुमार कहीं नहीं मिला, तभी उनमे हम नहीं टाल सकते, अब जब तक हमें बगुलों का राजकुमार नहीं मिल जाता, हम वापस नहीं जाएंगे तभी वहाँ से एक तपसफी गुजर रहा था, जिसे देख उन भाईयों ने उस तपसफी से पूछा प्रणा महराज, क्या बगुलों के राजकुमार का पता जानते हैं? हाँ, यहां से तुम उत्तर दिशा की ओर जाओ, तकरीबन दस किलो मीटर चलने के बाद, एक उची पहाड़ी पर महल है, उसी महल में बगुलों का राजकुमार रहता है सभी भाई उत्तर दिशा की ओर चल दिए, दस किलो मीटर चलने के बाद, वो एक ऐसी जगह पहुँचे जहां सफेद महल, सफेद घर, सफेद मिठाईयां, और यहां तक कि सब की पोशाग भी सफेद रंकी थी चारों भाई महल के अंदर गए, और बगुलों की राजकुमार से मिले, और उन्हें अपनी समस्या बताई राजकुमार जी, आप हमारी बेहन से शादी कर लीजिए, वो जिद पकड़ कर बैठी है कि वो सिर्फ बगुलों के राजकुमार से ही शादी करेगी, नहीं तो उम्र भर कुवारी रहेगी मैं तुम सब भाईयों की पीडा समझ सकता हूँ, लेकिन मैं किसी भी लड़की से शादी नहीं कर सकता हम बगुले बहुत ही बुद्धिमान होते हैं, और मैं बगुलों का राजा हूँ, तो जाहिर सी बात है कि मैं भी बहुत बुद्धिमान हूँ और इसलिए मैं अपने महल के लिए भी एक बुद्धिमान रानी की तलाश में हूँ, और अगर तुम्हारी बहन चाहती है कि मैं उससे शादी करूँ, तो पहले उससे साबित करना होगा कि वो बुद्धिमान है, ठीक है, हम आज ही उसे बुलावा भेज देते हैं, फिर अगरे दिन सुबह ही उस महल से चलने की तैयारी करने लगी, साथ ही उसने अपने बड़े भाई से कहा, भाया मुझे गोडा, दो दासी और कुछ सैनिक चाहिए होंगे, मैं कल सुबह ही बगलों के राजकुमार से मिलने निकलूँगे, ठीक है, इंतिजाम हो जाएगा, दूसरी दासी, जो कि उसकी बेटी दिव्या थी उसकी तरफ देखा, सच मोच, कितना अच्छा होगा अगर इस मनहूस की जगह मेरी बेटी की शादी उस राजकुमार से हो जाए, मेरी बेटी तो राजकुमारी बन जाएगी, तभी उसके दिमाज में एक खुराफाती आइ मैं इसके राजकुमार से कहकर, तुम लोगों को दो-दो किलो सोना भेट में दिलबादूंगी, लेकिन उससे पहले तुम्हे इस मनहूस अंजना को पहाडी से फेंकना होगा, देखो, मौका अच्छा है, वो अभी सो रही है लालच में आकर सैनिकों ने ऐसा ही किया, उन्होंने सोरे ही राजकुमारी को उठा कर पहाडी के नीचे फेग दिया, और दिव्यादासी को राजकुमारी के लाए हुए कपड़े और गहने पहना कर, बगलों के महले गए, राजकुमार जी, मैं साथ भाईयों की क्रौती ब पहाड भी वो दासी जवाब नहीं दे पाई, तब राजकुमार ने गुस्से में कहा, तुम्हारे भाई तो मुझसे तुम्हारी बहुत तारीफ कर रहे थे, लेकिन तुम तो इतनी आसान पहेली का उत्तर भी नहीं दे पाई, सैनिकों, जल्द से जल्द इसके चारों सैनिकों, इन सब को कारावास में डाल दो, फिर उन्हें मृत्युदंड दब्री आ जाएगा कभी वहाँ अंजिना आ जाती है, रुख जाएए बगुलों के राजकुमार, इन भाईयों की असली बहन मैं हूँ अच्छा, तो फिर तुम मेरी पहेली का जवाब दे कर ये साबित करो, कि वो बुद्धिमान लड़की तुम ही हो, वो कौन से तीन संख्याए हैं, जिन्हें जोड़ो या गुणा करो, तो उनका परिणाम एक ही होता है एक, दो और तीन वाह, बहुत खुब, लेकिन अगर तुम राजकुमारी अंजना हो, तो फिर ये लड़की कौन है ये मेरी दासी की बेटी है, इन दोनों ने मिलकर रास्ते में मुझे पहाड़ी से नीचे फिकवा दिया, लेकिन वो तो शुक्रे उपर वाले का कि मैं एक पेड़ में जाकर फंस गई, और एक लकड़हारे ने मुझे बचा लिया बगुलों की राजकुमार ने दासी दिव्या उसकी माँ और उन सैनिकों को कारवास में बंद कर दिया, और राजकुमारी अंजना के साथ बड़ी धूमधाम से विवाह कर लिया